कितना भी पकड़ो फिसलता जरूर है, कितना भी पकड़ो फिसलता जरूर है, ये वक्त है साहब बदलता जरूर है, ये वक्त है साहब बदलता जरूर है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं इंजीनियर आशीष कुमार मिश्रा। फिर से स्वागत है आप सबों का आपके अपने YouTube channel career villa academy पर। उम्मीद करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। तो इंतजार करिए, आप लोग का भी वक्त जरूर बदलेगा। मेहनत करिए, सब्र का फल मीठा होता है। तो आज का ये सेट नंबर छह है। इसमें बहुत सारे अर्थमेटिक के अच्छे अच्छे क्वेश्चन कराया हूं मैं, कुछ कुछ लेंदी क्वेश्चन भी कराया हूं, कुछ कुछ शॉर्ट ट्रिक भी बताया हूं। तो आप लोग प्लीज वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो का आनंद उठाइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो गाइज ये रहा आज के सेशन का पहला वीडियो और गेस पेपर का सेवेंटी नाइन्थ क्वेश्चन। क्वेश्चन में कह रहा है कि किसी निश्चित पार्टी में जो है पुरुष और औरतों की संख्या का अनुपात कितना है, एक अनुपात दो। तो मैं इस क्वेश्चन को ट्रिक से बताने वाला हूं। तो मैं क्या लिखता हूं, एक अनुपात दो। फिर क्या कहता है, जब दो पुरुष और दो औरत निकल जाते हैं तो अनुपात बन जाता है एक अनुपात तीन, ठीक है। और क्या क्या निकला, दो पुरुष निकला है और दो महिला महिला निकला है। तो मैं क्या करूंगा, तीन को एक से गुना करूंगा तीन, दो को एक से गुना करूंगा दो और घटा दूंगा, ठीक है। उसके बाद बराबर कर दूंगा, माइनस दो को एक से गुना करूंगा माइनस दो और माइनस दो को गुना करूंगा तीन से और घटा दूंगा, ठीक है। तो ये वैल्यू आ गया एक पार्ट, ठीक है। ये वैल्यू आ गया एक पार्ट। एक पार्ट का वैल्यू क्या आ गया, माइनस दो और प्लस छः तो चार। तो एक पार्ट का वैल्यू चार आ गया। तो हमसे पूछ रहा है कि पार्टी में कितने लोग उपस्थित थे, तो कितने लोग उपस्थित थे, one plus two three part. तो थ्री पार्ट का वैल्यू क्या हो जाएगा, चार गुना तीन यानी कि बारह। ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर हो गया। आपको अगर बेसिक से भी बनाना है तो कैलकुलेशन को फास्ट करना है। क्या कर रहा है कि एक अनुपात दो में पुरुष और महिला थी, तो पुरुष को एक्स मान लेंगे तो महिला को कितना मानेंगे, टू एक्स। महिला पुरुष से दो निकल गया और महिला से दो निकल गया तो रेशियो क्या हो गया, एक अनुपात तीन। तो तीन एक्स और दो एक्स माइनस हो जाएगा, दो एक्स इधर आएगा तो एक्स बचेगा। तीन गुना माइनस दो माइनस छः, माइनस छः जो है इधर जाएगा तो प्लस छः हो जाएगा और ये माइनस टू हो जाएगा, तो यानी कि फोर। यहाँ से एक्स का वैल्यू फोर आ गया, तो टोटल कितना था, x plus two x three x, three x का वैल्यू कितना आ जाएगा, बारह। बेसिक से भी बनाना है तो कैलकुलेशन आपको फास्ट रखना पड़ेगा। अगर ये ट्रिक सीखना है तो कमेंट करिएगा, मैं इस पे पाँच छह क्वेश्चन बेस बता के ट्रिक बता दूंगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है कि एक सौ सत्रह रुपया को जो है एबीसी में एक बटा दो अनुपात एक बटा तीन अनुपात एक बटा चार के अनुपात में बांटा गया, पर गलती से जो है उसको दो अनुपात तीन अनुपात चार में बांट दिया गया। तो ओरिजिनली ये अनुपात, ठीक है, तो इसको एक बटा के अनुपात में सीधा तो है नहीं, इसको सीधा करेंगे तो क्या करेंगे, दो तीन चार का एलसीएम लेंगे, ठीक है। तो एलसीएम कितना आ जाएगा, बारह। अब क्या करेंगे, पहले वाले को यानी कि एक बटा दो को बारह से गुना करेंगे तो कितना आएगा, छह। फिर दूसरे वाले को एक बटे तीन को बारह से गुना करेंगे तो कितना आएगा, चार। फिर एक बटा चार को बारह से गुना करेंगे तो कितना आएगा, तीन। तो यानी कि ये अनुपात होना चाहिए, लेकिन गलती से इसको क्या कर दिया है, दो अनुपात तीन अनुपात चार में बांट दिया गया है। लेकिन दोनों समय जो टोटल अमाउंट होगा, यानी कि छः चार दस तीन तेरह, ये तो तेरह यूनिट है, ये कितना यूनिट है, दो तीन पाँच चार नौ, नौ ही यूनिट है। जबकि ये दोनों जो है वो सेम होना चाहिए ना, क्योंकि रुपया तो एक सौ सत्रह ही है। तो क्या करेंगे, पहले वाले को नौ से गुना करेंगे और दूसरे वाले को तेरह से गुना करेंगे, तो दोनों बराबर हो जाएगा तेरह नंबर सत्रह से। तो पहले वाले को नौ से अगर गुना किए तो ये क्या आ जाएगा, चौवन अनुपात छत्तीस अनुपात सत्ताईस, क्योंकि नौ से छह को गुना किए चौवन, नौ को चार से गुना किए छत्तीस, नौ को तीन से गुना किए सत्ताईस। और दूसरे केस में क्या आ जाएगा, तेरह से गुना करेंगे तो तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिहाई उनचालीस, तेरह चौके बावन। अब बताइए क्वेश्चन में कह रहा है कि सबसे अधिक लाभ किसको हुआ, ए को तो लाभ हुआ ही नहीं, क्योंकि वो चौवन मिल रहा था, अब छब्बीस मिल रहा है। अब बी को लाभ हुआ है तीन का, लेकिन सी को लाभ हुआ है पच्चीस का। अब देख लेते हैं चौवन प्लस छत्तीस कितना होता है, चौवन प्लस छत्तीस नब्बे, नब्बे सत्ताईस एक सौ सत्रह, यानी कि एक सौ सत्रह यूनिट है। एक सौ सत्रह यूनिट का वैल्यू कितना है, एक सौ सत्रह रुपया भी है, यानी एक यूनिट का वैल्यू एक रुपया है, यानी जिस रेशियो में ये है उसी अनुसार इसको रुपया मिला है, यानी कि इसको चौवन मिला ए को पहला कंडीशन में, मतलब चौवन मिलना चाहिए था, पहला कंडीशन में ही बी को छत्तीस मिलना चाहिए था और सी को सत्ताईस मिलना चाहिए था, लेकिन गलती से ए को छब्बीस मिल गया, बी को उनचालीस मिल गया, यानी कि यहाँ तीन का फायदा हुआ और इसको कितना का फायदा हुआ, पच्चीस का फायदा हुआ, यानी कि सी को पच्चीस का लाभ हुआ, क्योंकि सबसे अधिक लाभ पूछ रहा है। तो बहुत ईजी क्वेश्चन है, आप लोग को समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि देवेन ने अपने धन का दो पंचमांश, अच्छा दो पंचमांश, अच्छा हम समझ गए, दो पंचमांश का मतलब दो बटा पांच भाग हो गया होगा, मतलब दो दो पांच अंश होगा हमको लगता है, ठीक है। विशाल को दे दिया, देखिए सॉल्व करते हैं, यानी और विशाल ने देवेन से प्राप्त धन का एक बटा चौथाई पार्ट। मैं क्या करता हूँ इस टाइप के क्वेश्चन में एलसीएम ले लेता हूँ, ये पांच और चार का वही वैल्यू देवेन का मान देता हूँ। तो देवेन को अगर पंचों के बीस बीस रुपया था तो देवेन विशाल को कितना दिया, बीस का दो बटा पांच भाग, यानी पंचों के बीस चार दूनी आठ। और विशाल के पास अगर आठ था तो विशाल जगन को कितना दिया, आठ का एक बटा चार भाग, यानी चार दूनी आठ, यानी कि अब ये रेशियो इतना रेशियो में है, ठीक है। अब कह रहा है यदि जगन ने उस धनराशि से अठारह सौ रुपए कम प्राप्त किए, किस धनराशि से, तो आरंभ नहीं, नहीं तो नहीं होगा, जो होगा यहाँ, ठीक है, जो आरंभ में देवेन के पास थी अठारह सौ कम प्राप्त किया, यहाँ कितना कम प्राप्त किया, बीस में से दो गया अट्ठारह, यानी कि अठारह का वैल्यू दिया हुआ है कितना, अठारह सौ, तो एक का वैल्यू कितना हो जाएगा एक सौ। तो क्वेश्चन में पूछ रहा है देवेन के पास कितने रुपए थे, देवेन के पास कितना वैल्यू है, बीस है, यानी बीस का वैल्यू कितना हो जाएगा, बीस गुना एक सौ, दो हजार रुपया, ऑप्शन नंबर सी। बहुत ही आसान क्वेश्चन था, आपको खाली यहाँ पे पांच और चार का एलसीएम ले लेना था तो क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी बहुत ही इजी क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है कि चौबीस सौ तीस रुपया को तीन व्यक्तियों में इस तरह से वितरित किया गया कि उस, उनके अंशों को पांच रुपया, दस रुपया और पंद्रह रुपया जब घटा दिया गया, जो उनको मिलना था उनमें से सब में से इंडिविजुअली पांच रुपया, दस रुपया और पंद्रह रुपया घटा दिया, तब जाके रेशियो जो है तीन अनुपात चार अनुपात पांच हो गया, ठीक है।
तो अगर चौबीस सौ तीस रुपया है, पहले वाले केस में अगर पहले व्यक्ति को एक्स मिलता, दूसरे व्यक्ति को वाई मिलता, तीसरे व्यक्ति को जेड मिलता, तो दूसरे वाले केस में कितना मिलता, पांच रुपया कम करके मिलता पहले ए, एक फर्स्ट व्यक्ति को, दूसरे व्यक्ति को दस रुपया कम मिलता, तीसरे व्यक्ति को पंद्रह रुपया कम मिलता, तो टोटल कितना कम मिलता, टोटल पंद्रह दस पच्चीस पाँच तीस रुपया कम मिलता। और टोटल यहाँ कितना है चौबीस सौ तीस, तो चौबीस सौ तीस में से अगर तीस रुपया घटा देंगे तो बचेगा चौबीस सौ, ठीक है। और यही चौबीस सौ जो है इस अनुपात में है ना, तीन अनुपात चार अनुपात पांच के अनुपात में यही चौबीस सौ है ना। क्यों? क्योंकि अगर हम पंद्रह दस और पांच को घटा देते हैं तो चौबीस सौ बचता है, और यही कह रहा है कि घटने के बाद ये रेशियो तीन अनुपात चार अनुपात पांच हो गया है, तो घटने के बाद अमाउंट हम निकाल लिए चौबीस सौ। अब बताइए चार तीन सात पाँच बारह, बारह यूनिट का वैल्यू दिया हुआ है चौबीस सौ, तो एक यूनिट का वैल्यू कितना होगा, बारह से डिवाइड मार लेंगे तो दो सौ, एक यूनिट का वैल्यू हमको आ गया दो सौ। तो क्वेश्चन में पूछ रहा है सी का अंश कितना है, तो सी का अंश पहले यहां से निकालिए, ये कितना हो गया, पांच का वैल्यू कितना हो जाएगा, पांच का वैल्यू हो जाएगा दो सौ गुना पांच एक हजार रुपया। अगर ऑप्शन में एक हजार रहता तो आप लोग एक हजार मार के आ जाते, जो कि गलत हो जाता। क्यों गलत हो जाता? क्योंकि इसमें सी का अंश कितना पूछा है, ये तो घटने के बाद ना रेशियो था तीन चार पांच, तो तीन चार पांच घटने के बाद सी को मिलता एक हजार, बट इसको पंद्रह रुपया कम मिला था। देखिए सी को पंद्रह रुपया कम मिला था, तो एक हजार में से पंद्रह रुपया जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा एक हजार पंद्रह रुपया, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए में है। समझ में आया गाइज? इस तरह आप लोग को समझना चाहिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, नहीं तो फिर आंसर आप लोग गलत मार के आ सकते हैं और आपका निगेटिव हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन, ये भी थोड़ा सा ठीक ठाक क्वेश्चन है। कह रहा है कि एबीसी का वेतन है, ए है, बी है और सी है। ए को वेतन एक मिल रहा था, बी को तीन मिल रहा था और सी को चार मिल रहा था। अब परसेंटेज इंक्रीज हुआ है, ठीक है, कितना, पहले वाले में पांच परसेंट इंक्रीज हुआ है, दूसरे वाले में दस परसेंट इंक्रीज हुआ है, तीसरे वाले में पंद्रह परसेंट इंक्रीज हुआ है। तो पांच परसेंट इंक्रीज का मतलब क्या होता है, एक सौ पांच परसेंट, ठीक है। जो वेतन जो होगा वो पहले पहले वेतन का एक सौ पांच परसेंट हो जाएगा। और दस परसेंट इंक्रीज का मतलब क्या होता है, एक सौ दस परसेंट, ठीक है, परसेंट लिख दीजिए। और पंद्रह परसेंट का मतलब क्या होता है, एक सौ पंद्रह परसेंट। अब बताइए अब न्यू वेतन क्या हो जाएगा, एक गुना एक सौ पांच, तीन गुना एक सौ दस, चार गुना एक सौ पंद्रह। अब काट दीजिए, पांच से इक्कीस पंच एक सौ पाँच, बाईस, ये एक सौ दस हो गया ना, बाईस पंच एक सौ दस, तेईस पंच एक सौ पंद्रह, यानी रेशियो क्या हो गया, इक्कीस गुना एक इक्कीस, बाईस गुना तीन छियासठ, तेईस गुना चार बिरानवे, यही रेशियो हो जाएगा बढ़ने के बाद वेतन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इक्कीस छियासठ बिरानवे। हम क्या किए गाइस, पाँच परसेंट इंक्रीज किया, तो पाँच परसेंट इंक्रीज किया का क्या मतलब होता है, पहले अगर कोई भी वैल्यू होता है हंड्रेड परसेंट, पाँच परसेंट इंक्रीज किया तो एक सौ पाँच परसेंट, तो एक का एक सौ पाँच परसेंट कितना हो जाएगा एक सौ पाँच। उसी तरह दस परसेंट इंक्रीज का मतलब हुआ पहले हंड्रेड परसेंट था, अब दस परसेंट इंक्रीज हुआ तो एक सौ दस परसेंट, तो तीन का एक सौ दस परसेंट कितना हो जाएगा तीन सौ तीस। परसेंटेज है तो नीचे का सौ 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 में कटिए जाएगा रेशियो में है तो, इसलिए वो मैंने नहीं लिखा। फिर उसी तरह पंद्रह परसेंट इंक्रीज हुआ तो एक सौ परसेंट तो वो होता ही है, पंद्रह इंक्रीज हुआ तो टोटल एक सौ पंद्रह परसेंट हो गया, तो चार का एक सौ पंद्रह परसेंट लिख दिए और रेशियो निकाल दिया, आंसर निकल गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ना ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसको मैं अच्छे से समझाऊंगा अभी। क्वेश्चन में कह रहा है कि समान लंबाई का दो मोमबत्ती है, ठीक है, जिसका जो मोटापन है वो डिफरेंट है, एक ही टाइम पे जलना प्रारंभ करती है। तो देख लेते हैं, दो मोमबत्ती है, एक मोटा वाला है एक पतला वाला है, बना लेते हैं फिगर, आपको समझाने के लिए बना रहे हैं। मोटी मोमबत्ती जो है छह घंटा में जलती है, यानी कि छह आवर में ये पूरा जल जाती है, और पतली को दो घंटे कम समय लगते हैं, यानी कि छह से दो घंटा कम लगेगा तो चार आवर में ये पतली वाली जलती है। तो कह रहा है कि कितने समय में मोटी मोमबत्ती पतली से दोगुनी लंबाई की रहेगी। स्टार्टिंग में लंबाई सेम है तो मैं छः और चार का एलसीएम निकाल लेता हूं और उसको ही टोटल लंबाई मान लेता हूं दोनों का। छः और चार का एलसीएम बारह, यानी कि ये भी बारह यूनिट का है, ये भी बारह यूनिट का लेंथ है। अब कह रहा है हमको निकालना है कितना समय में जो है मोटी वाली मोमबत्ती पतली वाली का दोगुनी लंबाई का रह जाएगा। तो अगर छह आवर में बारह यूनिट जलता है तो हम रेट निकाल लेते हैं दोनों का, यानी कि एक आवर में कितना यूनिट जलेगा। इसको हम ए मान रहे हैं, इसको बी मान रहे हैं। ए के बारे में बात कर रहे हैं, ए जो है छह आवर में बारह यूनिट जलता है तो एक आवर में कितना जलेगा, बारह बटे छः यानी कि दो यूनिट, यानी रेट जो है वो पहले वाले का दो यूनिट हो जाएगा। बी के बारे में बात करते हैं, बी जो है वो चार आवर में बारह यूनिट जलती है तो एक आवर में कितना जलेगी, बारह बटे चार यानी कि तीन यूनिट। बी जो है तीन यूनिट जलती है। अब हम मान लेते हैं कि टी टाइम के बाद जो है दोनों मोमबत्ती का लेंथ का जो रेशियो हो जाएगा टू इस टू वन हो जाएगा, क्योंकि है ना क्वेश्चन में बता रहा है कि मोटी मोमबत्ती पतली से दुगुनी हो जाएगी, ठीक है। तो टी टाइम में पहला मोमबत्ती कितना जलेगा, अगर एक आवर में दो यूनिट जलता है तो टी टाइम में टू टी जलेगा। उसी तरह दूसरा मोमबत्ती अगर एक आवर में तीन यूनिट जलता है तो टी टाइम में थ्री टी जलेगा। तो रिमेनिंग जो पोर्शन होगा, रिमेनिंग रिमेनिंग पोर्शन कितना हो जाएगा, टू टी तो जल गया, टोटल बारह का लेंथ था तो बचेगा कितना, बारह माइनस टू टी, और पतली वाली का कितना बचेगा, थ्री टी तो जल गया, ट्वेल्व टोटल लेंथ था तो ट्वेल्व माइनस थ्री टी। अब यही रेशियो निकाल दीजिए, बारह minus two T divide by बारह माइनस थ्री टी, यही तो टू इस टू वन के रेशियो में है। यहाँ से निकाल लीजिए बारह माइनस टू टी और माइनस बारह माइनस टू टी। आपको समझाने के लिए मैं तो माइंड से ही कैलकुलेशन कर लेता, ये चौबीस माइनस सिक्सटी हो जाएगा, सिक्सटी उधर जाएगा तो फोर्टी बचेगा, बारह उधर जाएगा तो बारह बचेगा, यानी कि T is equals to three hours, option number C आपका आंसर होगा। अब कहिएगा ये तो लेंदी क्वेश्चन है, बट एग्जाम में आपको करना क्या है, एग्जाम में आपको क्या ये बन, बनाना है, नहीं बनाना है, क्या ये लिखना है, नहीं लिखना है। सिर्फ एग्जाम में आपको करना है छः घंटा में जलता है और दो घंटा में जलता है, यानी कि चार घंटा में जलता है, तो छः और चार का एलसीएम बारह लेना है, तो बारह लेना है तो पर यूनिट रेट निकाल लेना है। तो पहला एक आवर में दो जलेगा, दूसरा एक आवर में तीन जलेगा। टी टाइम के बाद मान लेंगे दोनों का रेशियो है जो है वो टू इस टू वन हो जाएगा, तो कितना जलेगा टी टाइम में टू टी थ्री टी, तो बचेगा कितना बारह माइनस टू टी, बारह माइनस थ्री टी, तो वही रेशियो निकाल के सॉल्व कर देना है। हार्डली ये बीस से पच्चीस सेकंड का क्वेश्चन है, इसमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा, ठीक है। आई होप आप लोग को ये क्वेश्चन समझ में आए आ गई होगी। इस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं, ये क्वेश्चन स्टूडेंट छोड़ के आ जाते हैं, आप लोग नहीं छोड़ के आइएगा, मैंने अच्छे से समझा दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था, फिर भी यहाँ बता देता हूँ जिससे कि आप लोग को ट्रिक समझ में आ जाए। देखिए ए और बी का वार्षिक आय क्या है, तो आय आय का अनुपात क्या है चार अनुपात तीन, और उनके वार्षिक व्यय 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 का अनुपात कितना है तीन अनुपात दो, और वर्ष के अंत में सेविंग साठ हजार बचाता है, तो सेविंग कितना है साठ हजार, दोनों तरफ है साठ हजार, ठीक है, दोनों बचाता है साठ हजार। क्या करना है, दो को चार से गुना करना है आठ हुआ, तीन को तीन से गुना करना है नौ हुआ। अब क्या करना है, दो को साठ हजार से गुना करना है तो एक लाख बीस हजार हुआ, तीन को साठ हजार से गुना करना है तो एक लाख अस्सी हजार हुआ। अब बताइए यहाँ पे डिफरेंस कितना है एक, यहाँ डिफरेंस कितना है, और एक लाख अस्सी हजार में से एक लाख बीस हजार गया तो साठ हजार, यानी एक यूनिट का वैल्यू कितना है साठ हजार, तो एक यूनिट का वैल्यू साठ हजार है। और एक की वार्षिक आय पूछा है तो एक की वार्षिक आय कितना है चार यूनिट, तो चार यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा साठ हजार गुना चार, दो लाख चालीस हजार, यही हो जाएगा ना, ऑप्शन नंबर सी। समझ में आया ना गाइज? इसको ऐसे क्रॉस करना है, इसको ऐसे करना है, फिर इसको ऐसे करना है और इसको ऐसे करना है, ये याद रखिएगा। ओके गाइज, अब तो समझ में जरूर आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
ये क्वेश्चन एकदम बेसिक क्वेश्चन है, जैसे आपको कह रहा है वैसे इसे बना दीजिए। कह रहा है कि किसी संख्या के पाँच परसेंट और दूसरी संख्या के चार परसेंट, तो दो गो संख्या है, मान लेते हैं एक्स और वाई दो संख्या है, ठीक है। तो एक्स का पाँच परसेंट, ठीक है, उसी तरह कह रहा है वाई का चार परसेंट का योग जो होता है वो पहले संख्या का छः परसेंट यानी कि एक्स का छः परसेंट और दूसरी संख्या के आठ परसेंट वाई का आठ परसेंट के योग का दो बटा तीन है, तो परसेंटेज तो कट ही जाएगा। अब आपको इसको सॉल्व करने में टाइम नहीं लगाना है, एकदम इजी वे में इसको सॉल्व कर देना है। कैसे, ये तीन पाँच से गुना होगा तो पंद्रह एक्स, ठीक है, और ये दो छः एक्स से गुना होगा तो बारह एक्स, इधर पंद्रह एक्स है इधर बारह एक्स है, तो बारह एक्स अगर इधर आ जाएगा तो हो जाएगा थ्री एक्स, ठीक है। उसी तरह ये थ्री चार से गुना होगा तो चार तिया बारह वाई, और ये दो
आठ से गुना होगा तो सोलह वाई, इधर बारह वाई है और इधर सोलह वाई है, तो ये बारह वाई उधर जाएगा तो चार वाई, तो एक्स बाय वाई का वैल्यू जो आपको आ जाएगा थ्री बाई फोर। चलिए जितना जल्दी कैलकुलेशन करिएगा उतना आपके लिए फ़ायदा होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन सिर्फ देखने में ही हार्ड लग रहा है, बट ये एक्चुअली में हार्ड है नहीं। देखिए ठेकेदार है जो कोई कार्य को नौ दिन में पूरा करने का वादा करता है, ठीक है, लेकिन उसमें कह रहा है छः व्यक्ति पहले दिन से ही काम पर नहीं आए। मान लेते हैं कि एक्स व्यक्ति था, ठीक है, वो नौ दिन में काम को पूरा कर लेगा, तो टोटल काम ये हो गया। अब जो टोटल काम होगा वो भी इसी टोटल काम के बराबर होगा, तो ठीक है मान लेते हैं। और कह रहा है कि पहले दिन से ही छः व्यक्ति कम थे, तो एक्स व्यक्ति माने थे तो एक्स में से छः व्यक्ति घट घट गया। और अब जो कह रहा है कि शेष व्यक्तियों ने पंद्रह दिन में काम पूरा किया, तो ये पंद्रह से गुना हो जाएगा, तो ये भी टोटल वर्क इस टोटल वर्क के बराबर हो जाएगा। यहाँ से एक्स का वैल्यू निकाल लीजिए, पंद्रह एक्स और इधर नौ एक्स है तो घटा दीजिए, तो पंद्रह में से नौ गया तो सिक्स एक्स, सिक्स एक्स जो बराबर होगा पंद्रह छक्के नब्बे के बराबर होगा, एक्स जो होगा वो पंद्रह होगा, यानी कि स्टार्टिंग में पंद्रह व्यक्ति काम पर रखे गए थे। बहुत ईजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन दोस्तों मैंने इस टाइप का करा दिया है, अब मैं इसको नहीं कराऊंगा, समय बर्बाद नहीं करूंगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इस टाइप के क्वेश्चन भी मैं करा चुका हूं, लेकिन फिर भी इस वीडियो में इसको करा दे रहा हूं। कह रहा है कि टोटल नब्बे रुपया है, पचास पैसे का सिक्का है, पच्चीस पैसे का सिक्का है और दस पैसे का सिक्का है, ठीक है। तो पचास पैसे को अगर रुपया में लिखेंगे तो एक बटा दो रुपया, पच्चीस पैसे को अगर रुपया में लिखेंगे तो एक बटा चार रुपया, दस पैसे को अगर रुपया में लिखेंगे तो एक बटा दस रुपया। किस अनुपात में है? दो अनुपात तीन अनुपात पाँच, तो टोटल रुपया कितना हो जाएगा? एक रुपया। ये तीन बटा चार रुपया, ये एक बटा दो रुपया। अब इसको जोड़ देंगे, ये कितना हो जाएगा? चार एलसीएम आ जाएगा, चार प्लस तीन प्लस दो यानी कि नौ बटा चार रुपया यूनिट में आया। टोटल कितना रुपया है? नब्बे रुपया। तो नौ दस है नब्बे, यानी कि एक यूनिट का वैल्यू कितना आ जाएगा? दस चौके चालीस। तो एक यूनिट का चालीस है तो पच्चीस पैसे वाला सिक्का का कितना यूनिट है? तीन यूनिट है। तो तीन यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा? चालीस गुना तीन, यानी कि एक सौ बीस सिक्का है पच्चीस पैसे का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, इस सेट में अच्छे अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो क्वेश्चन में कह रहा है कि सात आदमी अथवा दस औरतें, यानी कि सेवन मेन इक्वल्स टू है टेन वुमेन के, यानी कि मेन बाय वुमेन का जो रेशियो आ जाएगा एफिशिएंसी का वो टेन इस टू सेवन आ जाएगा, ठीक है। तो अब टोटल वर्क यहाँ से निकाल लेते हैं। सेवन मेन है, उसका एफिशिएंसी कितना है? दस है, ठीक है। कितना दिन में? दस दिन में काम करता है, ठीक है। और कितना मीटर लंबा दीवार काम करता है? तो एक सौ मीटर। तो आप एक फॉर्मूला जानते होंगे, M one D one T one बटा डब्ल्यू वन, यानी कि काम नीचे रहता है और सब कुछ ऊपर रहता है, ठीक है। तो अब इसको बराबर करना है, चौदह आदमी और बीस औरत है, तो चौदह आदमी है और एक आदमी का एफिशिएंसी दस है, तो चौदह दस है एक सौ चालीस टोटल वो काम करेगा, प्लस बीस औरत भी है और एक का एफिशिएंसी सेवन है, तो ये भी एक सौ चालीस करेगा, ठीक है। दोनों का सम है। छः सौ मीटर है तो काम को नीचे रखेंगे, छः सौ मीटर लंबी दीवार कितने दिन में करता है? तो एक्स दिन में करता है, तो डबल जीरो डबल जीरो कट जाएगा, ये जो है दो सौ अस्सी आ जाएगा, दो सौ अस्सी बटे छः एक्स, यहाँ से एक जीरो एक जीरो कट जाएगा, सात चौके अट्ठाईस हो जाएगा, दो दूनी चार, तीन दूनी छः हो जाएगा, दो पंचे दस हो जाएगा, यानी कि एक्स बराबर पंद्रह दिन आपका आंसर, फिफ्टीन डेज।
ये पाँच और ये तीन गुना होगा पाँच तीन पंद्रह। कैलकुलेशन फास्ट रखिए, आराम से बन जाएगा। अगर नहीं समझ में आता है तो फिर से रिवाइंड करके वीडियो देखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन भी पिछले क्वेश्चन की तरह ही है, लेकिन थोड़ा सा लेंदी है। तो इसमें कह रहा है कि पाँच इंजन है, ठीक है, पाँच इंजन है, नौ घंटे प्रतिदिन काम करता है, नौ घंटे प्रतिदिन काम करता है, कितना काम करता है, छः मीट्रिक टन कोयले की खपत करता है। तो कह रहा है कि आठ इंजन है, दूसरा टाइप का है लगता है, आठ इंजन है, दस घंटे प्रतिदिन कार्यरत रहकर कितने कोयले की खपत करेगा, यानी कि कितने कोयले की खपत करेगा। जबकि पहली प्रकार के तीन इंजन, पहली प्रकार के तीन इंजन खपत करते हैं उतना ही जितना कि दूसरी प्रकार के चार इंजन, यानी कि तीन इंजन पहली प्रकार का, अगर इसको पहली प्रकार मानते हैं और इसको दूसरी प्रकार मानते हैं तो तीन इंजन पहली प्रकार का उतना ही खपत करता है जितना कि चार इंजन दूसरी प्रकार का। तो पहली और दूसरी प्रकार के इंजन का एफिशिएंसी जो आ जाएगा वो चार अनुपात तीन आ जाएगा। तो इस पाँच को चार से गुना कर दीजिए, इस आठ को तीन से गुना कर दीजिए, ठीक है। अब यहाँ से एक्स का वैल्यू निकाल लीजिए, चार दूनी आठ, तीन तिरिक नौ, पाँच दूनी दस, तीन दूनी छः, तो एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा, ये दो, ये दो, ये दो, तीनों दुगुना होगा तो आठ मीट्रिक टन आंसर। समझ में आया गाइस कि नहीं आया? इसमें कह दिया कि पहली प्रकार का तीन इंजन खपत करता है दूसरी प्रकार के चार इंजन से, तो पहली प्रकार का तीन इंजन थ्री ए बराबर होगा चार बी के, तो ए और बी का एफिशिएंसी निकल गया चार अनुपात तीन। यहाँ पे पाँच इंजन है पहली प्रकार का तो टोटल बीस, नौ घंटे में करता है तो नाइन, कितना कार्य करता है तो छः मीट्रिक खपत करता है, कार्य को नीचे सब कुछ को ऊपर, इससे एक्स का वैल्यू आठ निकल गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अच्छा अच्छा क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मेंसुरेशन का क्वेश्चन है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। कह रहा है कि एक निश्चित लंबाई की रस्सी है जिसका रस्सी को जो है चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या के बेलन की परिधि पर सत्तर बार लपेटा गया है। तो बेलन क्या होता है, इस तरह का बेलन होता है, ठीक है। अब इसको एक बार लपेटेंगे तो ये क्या हो गया, एक सर्किल की तरह बनेगा। तो सर्किल का परिधि क्या हो जाता है, टू पाई आर, आर कितना है चौदह सेंटीमीटर। अब दूसरी बार लपेटेंगे, तीसरी बार लपेटेंगे तो इसी तरह ये टोटल परिधि पे सत्तर टाइम, सत्तर बार में ये रस्सी लपेटा जाता है। तो टोटल रस्सी का लेंथ कितना हो जाएगा, इतना। और दूसरे केस में भी यही रस्सी है तो लेंथ बराबर होगा, तो बीस सेंटीमीटर त्रिज्या है, टू पाई है, बीस सेंटीमीटर त्रिज्या है, तो कितनी बार लपेटा जाएगा, तो एन टाइम्स बार। टू पाई टू पाई कट ही जाएगा, इसीलिए टू पाई लेने की जो शुरू में जरूरत नहीं पड़ती है, मैं आपको समझाने के लिए लिया है, एग्जाम में टू पाई लेने की जरूरत नहीं है। सीधे चौदह गुना सत्तर इजकल टू बीस एन लिखिएगा, बीस से काट दीजिएगा, दो सत्तर चौदह, यानी कि एन का वैल्यू जो होगा वो उनचास हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। बहुत ही आसान क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, चलिए सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन में कह रहा है कि एक ठेकेदार जो है अड़तीस दिन में काम समाप्त करने का ठेका लिया, तीस व्यक्ति काम पर लगाया गया, ठीक है। पच्चीस दिन बाद उसने पांच व्यक्ति और लगाया, यानी कि पच्चीस दिन तक तो काम हो गया ना, अड़तीस दिन में काम होना था, अब पच्चीस दिन तक काम हो गया, अब कितना दिन बचा काम करने के लिए, तेरह दिन बचा, ठीक है।
तो 25 दिन बाद उसने 5 व्यक्ति और लगाया, पहले 30 व्यक्ति था, अब 5 व्यक्ति और लगाया। तो 5 व्यक्ति लगाने से क्या पता चला कि काम जो है एक दिन पहले समाप्त हो गया, यानी कि 13 दिन में समाप्त होना था, अब 12 दिन में समाप्त हो गया। यही टोटल काम हो गया। 35 आदमी 12 दिन में इतना काम किया, यही टोटल काम बचा रह गया 25 दिन के बाद। तो अब कह रहा है कि यदि वह अतिरिक्त व्यक्ति नहीं लगाता, अतिरिक्त व्यक्ति मतलब 35 नहीं करके 30 ही रखता, पहले जो 30 था 30 ही रखता, तो कितना दिन में काम समाप्त होता? तो एक्स दिन में काम समाप्त होता। यहाँ से एक्स का वैल्यू निकाल लीजिए, पंच अरे हाँ छः पंच तीस, ये पैंतीस है तो सात पचा पैंतीस, छः दूनी बारह, एक्स का वैल्यू चौदह दिन आ गया। तो कह रहा है कितना दिन बाद कार्य समाप्त होता है, यानी नियत समय से। तो नियत समय कितना दिन लगना चाहिए था, और तेरह दिन, लग कितना रहा है चौदह दिन, तो कितना दिन ज़्यादा है, एक दिन। ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सिर्फ समझने का फेर है, ठीक है। बचपन में हम लोग को भी इस क्वेश्चन में दिक्कत होती थी, अब नहीं होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये बहुत इजी क्वेश्चन है, सिर्फ इसमें कैलकुलेशन करना है। कह रहा है कि दो आदमी तथा सात लड़का है, तो दो मेन प्लस सेवन बॉय, ठीक है। किसी कार्य को चौदह दिन में करता है तो चौदह, ये टोटल काम हो गया। ये भी बराबर होगा किसके, जबकि तीन आदमी तथा आठ लड़के, थ्री मेन है और एट बॉय है, कितना दिन में करता है, ग्यारह दिन में करता है। तो कैलकुलेशन करिए जितना जल्दी कर सके आप। ग्यारह तिया तैंतीस मेन, चौदह दूनी अट्ठाईस मेन, उधर चल जाएगा फाइव मेन, चौदह सत्तर अंठानवे बॉय, ग्यारह अट्ठाईस अठासी बॉय, इधर चला जाएगा दस बॉय, तो मेन बाय बॉय का जो रेशियो आ जाएगा टू इस टू वन। तो टोटल काम हम इसमें या इसमें मेन और बॉय का एफिशिएंसी रख के निकाल सकते हैं। तो इसमें देख निकाल के रखते हैं, तो मेन दो है, एफिशिएंसी दो है तो चार, सात लड़का है, एफिशिएंसी एक है तो सात, चौदह दिन में ये टोटल कार्य हो गया। कह रहा है कि आठ मेन, तो आठ गुना दो सोलह, छः लड़का तो छः, किसी काम को इसके तीन गुने कार्य को, यानी कि ये टोटल कार्य है, इसको तीन से और गुना कर दीजिए, कितने दिन में करेगा, तो एक्स दिन में। ये सात चार ग्यारह गुना चौदह गुना तीन है, ये सोलह छः बाईस एक्स है, तो ग्यारह दूनी बाईस है, दो सत्तर चौदह है, तो एक्स का वैल्यू इक्कीस दिन, ऑप्शन नंबर बी। कुछ नहीं है, ये सब कॉन्सेप्ट आपको आता ही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन भी पिछले क्वेश्चन की तरह ही है, आप लोग बना लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन भी बहुत ही ईजी है, लेकिन सिर्फ समझने का फेरा है कि कह रहा है कि किसी किले में 400 पुरुषों के लिए 10 दिन का खाना है, ठीक है। दो दिन बाद 200 व्यक्ति किले से चले गए, तो दो दिन बाद गए ना, यानी दो दिन तक तो 400 आदमी खा लिया ना, तो अब जो बचा वो आठ दिन का बचा। कितना आदमी का भोजन, 400 आदमी का भोजन, तो टोटल भोजन कितना हो गया, इतना। अब यही टोटल भोजन को शेष व्यक्ति के लिए कितने दिन तक चलेगा, तो शेष व्यक्ति कितना है, 400 में से 200 चला गया तो 200 व्यक्ति है, कितना दिन तक चलेगा, एक्स दिन तक चलेगा, यही वैल्यू निकालना है। कट गया दो दूनी चार, यानी कि 16 दिन तक चलेगा। आसान क्वेश्चन था, ऑप्शन नंबर बी आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये अच्छा भी क्वेश्चन है और थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन भी है। इसमें कह रहा है कि 15 पुरुष या 24 स्त्री, यानी कि 15 मेल है वो बराबर है 24 फीमेल के, ठीक है, और वही बराबर है छत्तीस बॉय के। तो ये कट जाएगा तीन से, तो पाँच तरीके पंद्रह, आठ तरीके चौबीस, बारह तिहाई छत्तीस, यानी कि पाँच मेल बराबर है आठ फीमेल के बराबर है ट्वेल्व बॉय के। तो पाँच आठ बारह, तो इसका रेशियो निकालेंगे मेल फीमेल और बॉय का, तो ये एक बटा पाँच हो जाएगा, ये एक बटा आठ हो जाएगा, ये एक बटा बारह हो जाएगा। एलसीएम निकालेंगे तो एक सौ बीस एलसीएम हो जाएगा, एक सौ बीस एलसीएम हो जाएगा पाँच आठ बारह का। तो पाँच से डिवाइड मारेंगे तो मेल हो जाएगा चौबीस, आठ से डिवाइड मारेंगे तो पंद्रह आठ है एक सौ बीस, बारह से डिवाइड मारेंगे तो बारह दस है एक सौ बीस। ये रेशियो आ गया, यानी कि इफिशियंसी का रेशियो आ गया। अब क्वेश्चन में कह रहा है तो पहले एक टोटल कार्य निकाल लेते हैं। पंद्रह पुरुष है और एक पुरुष का इफिशियंसी चौबीस है, तो पंद्रह गुना चौबीस, आठ घंटे प्रतिदिन काम करता है तो आठ, और बारह दिन तक करता है तो बारह, ये टोटल वर्क है। तो आगे का जो प्रोसेस होगा ये टोटल वर्क ही करेगा जो भी करेगा। तो बारह स्त्री है तो बारह गुना पंद्रह इफिशियंसी है तो बारह गुना पंद्रह एक सौ अस्सी। फिर उसके बाद छः बालक है और एक बालक का एफिशिएंसी दस है तो साठ। उसके बाद कर रहा है कि कितना पुरुष, यानी कि एक का एफिशिएंसी चौबीस है और एक्स पुरुष मान लेते हैं, तो लगाया जाए कि पहले से दो पूर्णांक एक बटा चार यानी कि नौ बटा चार काम, अगर नीचे में नौ बटा चार होगा तो इधर गुना हो जाएगा नौ बटा चार से, तो इधर गुना कर देते हैं। छः घंटे प्रतिदिन काम करके तीस दिन में काम को पूरा करना है। इसमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ काट कूट करना है जितना आप काट सकिए। देखिए पंद्रह से गया तीस, ये छः, ये दो, छः दूनी बारह, तो ये बारह चला गया, ठीक है, ये चार से ये चार दूनी आठ चला गया। अब ये जो अंदर में है, ये अंदर में है दो सौ चालीस प्लस चौबीस एक्स, ठीक है, और इधर है नौ गुना चौबीस गुना दो। अब यहाँ से चौबीस निकालेंगे और इस चौबीस से काट देंगे तो यहाँ बचेगा दस प्लस एक्स और इधर बचेगा अठारह, तो एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा, अठारह में से दस गया आठ। ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर हो जाएगा। कुछ नहीं, सिर्फ कैलकुलेशन करना है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, खाली कैलकुलेशन करना है। इस टाइप के क्वेश्चन आपको एग्जाम में दो तीन वो आएंगे ही कैलकुलेशन कराने वाले, तो डरना नहीं है। दूसरे क्वेश्चन पे समय बचाइए और इस पर समय दीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन भी पिछले क्वेश्चन सब की तरह ही है, बट इसमें क्या करना है कि खोद रहा है तो खोद रहा है तो कितना मिट्टी निकालेगा, तो मिट्टी जो होगा वो वॉल्यूम में होगा। तो वॉल्यूम कैसे निकलता है किसी भी खाई का, तो लेंथ ब्रीथ गुना हाइट, सिर्फ इसी से बनाना है। देखिए बता देते हैं, पाँच घंटा कार्य करता है कितना, साठ व्यक्ति कितना कार्य करता है, एम वन डी वन बटर जितना काम करता है वो नीचे आता है। तीन सौ मीटर लंबा है, छः मीटर चौड़ा है और दो मीटर गहरा है, तो टोटल वॉल्यूम हो गया इतना, इतना काम करता है। छः दिन में खोद देता है, कितना दिन में, तो ऊपर में छः हो जाएगा। ये टोटल बराबर हो जाएगा किसके, पाँच, ये फिर वॉल्यूम बता रहा है पाँच सौ चालीस मीटर लंबा है, चार मीटर चौड़ा है और साढ़े तीन मीटर गहरा है, या कि तीन दूनी छः एक सात बटा दो। कितना व्यक्ति कर रहा है, चालीस व्यक्ति, चार घंटे प्रतिदिन कर रहा है, तो कितना दिन में खोदेगा, तो एक्स दिन में खोदेगा। तो काट कूट स्टार्ट कर दीजिए, चार चार कट गया, छः छः कट गया, जीरो जीरो कट गया, जीरो जीरो कट गया, छः पंचा तीस कट गया, पाँच पाँच कट गया। अब यहाँ से आ, ये सत्ताईस दूनी चौवन कट गया, ठीक है, ये सात है, ये सत्ताईस है, ये इधर दो है, इधर चार है, तो गुना हो जाएगा आठ, और ये सत्ताईस गुना सात, यानी कि x का जो वैल्यू यहाँ से आ जाएगा वो सत्ताईस गुना सात बटा आठ हो जाएगा। सत्ताईस गुना सात कितना हो जाएगा, बीस सत्ता एक सौ चालीस और सत्तर उनचास, यानी कि एक सौ नवासी बटा आठ। तो इसको डिवाइड मार दीजिए, आठ दूनी सोलह, दो उनतीस, आठ तिरी के चौबीस, बचा पाँच बटा आठ, तेईस पूर्णांक पाँच बटा आठ दिन में काम कंप्लीट हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर होगा। इजी क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये सौवां क्वेश्चन है। गाइज इस क्वेश्चन को मैं दो तरीके से बताऊंगा, एक डिस्ट्रीब्यूशन मेथड से बताऊंगा, एक नॉर्मल, क्योंकि ये इजी क्वेश्चन है तो आप आराम से बना सकते हैं। करा कि चार भाइयों का औसत उम्र बारह वर्ष है तो टोटल कितना वर्ष हो गया, अड़तालीस वर्ष हो गया। अब कह रहा है माँ का उम्र भी अगर मिला दिया जाता है तो औसत जो होता है पाँच वर्ष बढ़ जाता है, यानी कि बारह से पाँच बढ़ गया सत्रह वर्ष। कितना आदमी का अब है, पहले चार था, अब माँ भी मिल गई है तो पाँच हो गया, तो टोटल एज कितना हो गया पचासी। तो पचासी में से अड़तालीस गया तो सैंतीस, सैंतीस वर्ष मदर की एज हो जाएगी, यही माँ की उम्र बताना था, तो ऑप्शन नंबर ए। लेकिन आपको डिस्ट्रीब्यूशन मेथड से इसको बनाना चाहिए, इसको नहीं, आगे जो भी एवरेज का क्वेश्चन आएगा अगर लेंथी कैलकुलेशन होगा तो उसको डिस्ट्रीब्यूशन मेथड से बनाइए, आराम से सॉल्व हो जाएगा। तो डिस्ट्रीब्यूशन मेथड क्या कहता है कि चार भाइयों की औसत उम्र क्या है, बारह वर्ष है, तो हम क्या मान लेंगे, चारों भाई का बारह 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 है, ठीक है। अब कह रहा है कि माँ की उम्र ऐड होने से पाँच वर्ष एवरेज में बढ़ जाता है। अगर माँ की उम्र को भी हम बारह लेते हैं तो एवरेज में कोई परिवर्तन आएगा नहीं आएगा, यानी कि माँ की उम्र जो है वो बारह साल तो होगी ही होगी, लेकिन बारह साल से ऊपर होगी, इसलिए क्योंकि पाँच वर्ष एवरेज जो है वो बढ़ रहा है। तो पाँच वर्ष कितना आदमी पे बढ़ रहा है, पहले चार आदमी था, फिर मदर आने पे पाँच आदमी हो गया है, पाँच वर्ष पाँच आदमी पे बढ़ रहा है तो टोटल पच्चीस वर्ष बढ़ रहा है। तो मदर की एज कितनी हो जाएगी, पच्चीस प्लस बारह सैंतीस वर्ष। ये एवरेज का डिस्ट्रीब्यूशन मेथड आपको लंबे लंबे क्वेश्चन को बड़े आसानी से सॉल्व करा देगा। चलिए आज की वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आ रही होगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। आपको इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेगी। मैं सोच रहा हूँ एक और सीरीज लाने का दूसरे बुक का, तो आप लोग चैनल पे बने रहें और वीडियो को पूरा देखने की कोशिश करें। चलिए मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।